देखो, कल की क्लास में अपन एक चैप्टर स्टार्ट किया था, objects of auditing. Objects of auditing ये जो चैप्टर है इसमें ये बोलता है कि ऑडिटर का जो मेन ऑब्जेक्टिव होता है वो एरर्स को और फ्रॉड को प्रिवेंट या डिटेक्ट करना है। एरर के एरर या फ्रॉड को क्या करना है? प्रिवेंट या डिटेक्ट करना है। ऑडिटर जो होता है ना, ऑडिटर का काम होता है बुक्स ऑफ अकाउंट को एग्जामिन करना, चेक करना, ठीक है, और अपना कंक्लूजन देना कि वो जो बुक्स ऑफ अकाउंट है वो ट्रू और फेयर व्यू दे रहे हैं कि नहीं, ठीक है, उसके फाइनेंशियल स्टेटमेंट सही रिजल्ट दे रहे हैं कि नहीं। तो एरर्स और फ्रॉड को देखना है, प्रिवेंट करना है, पकड़ना है उनको, तो उसके लिए एरर और फ्रॉड की ऑडिटर को जानकारी होनी चाहिए, तभी तो पकड़ेगा, तभी तो खोज पाएगा एरर और फ्रॉड, ठीक है। तो इस चैप्टर में अपने को एरर्स और फ्रॉड के बारे में बताया गया था। एरर जो होते हैं बेसिकली चार टाइप्स में डिवाइडेड है, चार कैटेगरी में डिवाइडेड है। पहला होता है error of omission. Error of omission का मतलब होता है कि भाई कोई गलतियां हो गई, कोई ट्रांजेक्शन रिकॉर्ड होने से छूट गया, तो उसको अपन क्या बोलेंगे? एरर ऑफ ओमिशन, ठीक है। एरर ऑफ ओमिशन मतलब जो एंट्री, जो ट्रांजेक्शन हुआ है लेकिन रिकॉर्ड नहीं हो पाया, तो उसको बोलेंगे एरर ऑफ ओमिशन। उसके बाद एरर ऑफ ओमिशन को दो कैटेगरी में और डिवाइड किया गया है कि एरर ऑफ कंप्लीट ओमिशन और एरर ऑफ पार्शियल ओमिशन। कोई ट्रांजेक्शन रिकॉर्ड होने से पूरा ही पूरा छूट गया तो उसको हम क्या बोलेंगे? एरर ऑफ कंप्लीट ओमिशन। और कोई ट्रांजेक्शन हुआ है लेकिन आधा रिकॉर्ड हुआ है और आधा रिकॉर्ड नहीं हुआ है, तो उसको हम क्या बोलेंगे? Error of partial omission. जैसे फॉर एग्जांपल हम जो एंट्री करते हैं, अकाउंटिंग करते हैं, डबल एंट्री सिस्टम पे करते हैं, मतलब एक चीज अगर डेबिट होगी तो दूसरी क्या होगी? क्रेडिट। तो डेबिट तो आपने किया है लेकिन क्रेडिट आपने नहीं किया है, या क्रेडिट किया है आपने डेबिट नहीं किया है, तो उसको हम क्या बोलेंगे? Error of partial omission. और जो एंट्री पूरी छूट गई, ना डेबिट हुई ना क्रेडिट हुई, तो हम उसको क्या बोलेंगे? Error of complete omission. उसके बाद बात आती है error of commission. Error of commission, commission word बना है कमिट से, कमिट मतलब गलती हो जाना। तो यहां पर एरर ऑफ कमीशन जो होता है उसको कुछ कुछ एग्जांपल्स देके समझाया है। Recording wrong amount in books, मतलब आप एंट्री कर रहे थे दस हजार लिखना था, आप सौ लिख दिए, हजार लिख दिए, तो आपने गलत एंट्री लिख दी। एंट्री तो हुई है लेकिन गलत अमाउंट से एंट्री हो गई। दूसरा रॉन्ग टोटलिंग ऑफ बुक्स, अब आप टोटल लगा रहे थे तो टोटली गलत लगा दिए। ये रॉन्ग टोटलिंग वाला जो है ना भाई, जब मैनुअल अकाउंटिंग होती थी ना तब ये पॉसिबिलिटी ज्यादा होती थी। अब आजकल कंप्यूटराइज्ड अकाउंटिंग हो गई तो रॉन्ग टोटलिंग वाला ऑटोमेटिक कंप्यूटर लगा देता है और कंप्यूटर टोटल कभी गलत नहीं लगाता है। उसके बाद posting wrong amount in the ledger, posting wrong amount in the ledger account. आप लोग पता है ना, जर्नल एंट्री करते हैं, जर्नल एंट्री के बाद क्या करनी पड़ती है? लेजर पोस्टिंग करनी पड़ती है। जर्नल एंट्री के बाद जब लेजर पोस्टिंग करोगे तो लेजर पोस्टिंग करते करते यहाँ जर्नल में लिखे थे एक हजार, यहाँ लिखते लिखते आगे दस हजार लिखा गया, मतलब आपने लेजर अकाउंट में क्या कर दिया? गलत अमाउंट डाल दिया।
Posting at the wrong side of ledger account, आप लेजर अकाउंट बनाए, उस एंट्री को डेबिट में डालना था, गलती से कहां डाल दिए, क्रेडिट में डाल दिए, तो ये गलती हो गई। उसके बाद incorrect balancing of ledger account. Incorrect balancing मतलब मालूम है ना, लेजर अकाउंट जब बनाते हैं, लेजर अकाउंट जब बनाते हैं तो इधर का टोटल माइनस इधर का टोटल करते हैं तो जो बैलेंस आता है बैलेंस निकालते हैं। तो बैलेंस निकालने में गड़बड़ी हो गई। मान लो इधर का टोटल आता है एक लाख और इधर का टोटल कितना आता है अस्सी हजार, तो दोनों का डिफरेंस कितना है? कायदे से अपने को यहां पर बैलेंस करने में कितना लिखना था, बीस, गलती से दो हजार लिख दिए, तो ये भी एक गलती है। मेरा बोलने का मतलब गलतियां के आपको एरर ऑफ कमीशन बता रहे हैं, गलत अमाउंट रिकॉर्ड हो जाना, गलत टोटल लग जाना, लेजर अकाउंट में गलत रिकॉर्ड हो जाना, लेजर अकाउंट के गलत साइड में रिकॉर्ड हो जाना, डेबिट होना था क्रेडिट हो गया, ठीक है, बैलेंस निकालते समय गलती हो जाना, ये सब कौन से टाइप के एरर है? Error of commission. Error of principles, error of principles मतलब अकाउंट के जो सिद्धांत होते हैं, अकाउंट के जो रूल्स होते हैं, उस रूल की गड़बड़ी कर देना। जैसे फॉर एग्जांपल आपने कुछ गुड्स खरीदा, गुड्स खरीदा, गुड्स मतलब क्या होता है, जिसकी हम खरीदी बिक्री करते हैं उसको क्या बोलते हैं, गुड्स। तो गुड्स जब खरीदते हैं तो अपन परचेस अकाउंट डेबिट करते हैं, और गुड्स जब बेचते हैं तो हम क्या करते हैं, सेल्स अकाउंट क्रेडिट करते हैं। लेकिन आपने फर्नीचर खरीदा अपने यूज करने के लिए, फर्नीचर आपके लिए क्या है, एसेट्स, इसका आप खरीदी बिक्री नहीं करते। अब फर्नीचर खरीद क्या है तो आपने क्या अकाउंट डेबिट कर दिया, परचेस अकाउंट डेबिट कर दिया, तो गलत है कि नहीं बोलो? खरीद क्या है फर्नीचर, लेकिन क्या गल, क्या गलती कर दिए, परचेस अकाउंट डेबिट कर दिए, जबकि क्या डेबिट होना था, फर्नीचर अकाउंट। तो ये एरर ऑफ प्रिंसिपल है ये काइंड के, ठीक है। बिल्डिंग बनवा रहे थे, बिल्डिंग बनाने से रिलेटेड आपने कुछ रिपेयर के खर्चे किए, तो सॉरी मैं उल्टा बोल दिया, बिल्डिंग बनवा रहे थे, बिल्डिंग बनाने के लिए जो मजदूर लोग काम कर रहे हैं उनको आप वेजेस दिए, मजदूरी दिए, तो उसको आप जनरल वेजेस के नाम से दिखा दिए, जबकि वो बिल्डिंग बनाने के लिए जो लेबर लोग काम कर रहे हैं वो बिल्डिंग की अमाउंट में जुड़ेगा। आ रही बात समझ में? तो इस टाइप के अगर एरर हो रहे हैं तो उसको अपन क्या बोलेंगे, एरर ऑफ प्रिंसिपल्स। कुछ एरर ऐसे होते हैं जो कॉम्पेंसेटिंग नेचर के होते हैं। कॉम्पेंसेटिंग नेचर मतलब, कॉम्पेंसेटिंग नेचर मतलब एक गलती दूसरी गलती को काट देती है, जिसका इफेक्ट नलीफाई हो जाता है, तो उसको क्या बोलेंगे, कॉम्पेंसेटिंग एरर। फॉर एग्जाम्पल, ये कल की भी क्लास में मैं बता चुका हूं, एक छोटा सा रिवीजन ही करा रहा था, फिर अपन आगे बढ़ जाएंगे। मान लो आपने श्याम से दो हजार रुपए का गुड्स खरीदा, तो आप एंट्री क्या करोगे, purchase account debit to Shyam, purchase account debit to Shyam, ये एंट्री करोगे। अब क्या यहां पर कितना लिख दिए, दो हजार लिखना था तो गलती से कितना लिख डाले, दो सौ लिख डाले। अब आपने इधर राम से गुड्स खरीदा, आपने राम से गुड्स खरीदा, कितने का? दो सौ रुपए का। तो एंट्री क्या करोगे? Purchase account debit to Ram. और गलती से यहाँ 200 के बदले कितना लिख डाले? 2000 लिख डाले। तो बताओ गलती दोनों जगह हुई कि नहीं हुई बताओ? गलती यहाँ पर भी है, वहाँ पर भी, लेकिन जब देखोगे ना अल्टीमेटली इफ़ेक्ट जो पड़ेगा, यहाँ गलती से आपने 2000 के बदले कितना लिख दिया? 200 और यहाँ गलती से 200 के बदले कितना लिख दिया? 2000। तो इस टाइप के अगर एरर हो रहे हैं तो उसको हम बोलते हैं एरर ऑफ़ कॉम्पेंसेटिंग नेचर, मतलब कॉम्पेंसेटिंग एरर। ठीक है, एक गलती दूसरी गलती को काट देती है, उसके इफ़ेक्ट को नलीफाई कर देती है। ठीक, अब एरर्स हम पढ़ क्यों रहे? हम चैप्टर पढ़ रहे ऑडिटिंग, मतलब आपको ऑडिट की जानकारी दी जा रही है। ऑडिट की जानकारी, ऑडिट की जानकारी मतलब आपको ये माना जा रहा है कि आप ऑडिटर बनने की तैयारी कर रहे हो। तो ऑडिटर बनने की तैयारी कर रहे हो तो आपका काम क्या है? एरर्स और फ्रॉड को प्रिवेंट करना और डिटेक्ट करना। ठीक है, तो ऑडिटर को पता होना चाहिए कि एरर्स जो होते हैं ना, एरर्स वो अनइंटेंशनल होते हैं। अनइंटेंशनल मतलब जानबूझ करके करी हुई गलती नहीं होती। ठीक है, ये गलती से गलती हो जाती है, उसको अपन क्या बोलेंगे? एरर। ठीक है, तो एरर को खोजना आसान होता है, एरर्स को खोजना आसान होता है, जबकि फ्रॉड को पकड़ना मुश्किल होता है क्योंकि वो सोच समझ के किए गई गलती होती है। ठीक है, तो उसमें पूरा जुगाड़ बैठा के रखे रहता है जो फ्रॉड किया रहता है कि ताकि सामने वाले को पकड़ में ना आए। तो ये हो गया आपका एरर। एरर के बारे में मैंने बता दिया। अब एरर मिल गया मान लो, ऑडिटर को पहले तो बता दी कि भाई एरर ये ये टाइप के होते हैं। अब एरर जब ऑडिटर ऑडिट परफॉर्म करेगा तो क्या-क्या, कैसे उसको ऑडिटर को एरर्स डिटेक्ट होंगे, पढ़ो क्या लिखा है। The detection of error is not the principal objective of auditor. Error का डिटेक्शन जो होता है वो प्रिंसिपल ऑब्जेक्टिव नहीं होता ऑडिटर का। मतलब ऑडिटर का काम क्या है? चेकिंग करना। देखो सबसे पहले जो ऑडिटर जाता है ना ऑडिट करने के लिए, तो ऑडिटर कभी भी सामने वाले को डाउटफुल सोच के चेकिंग नहीं करता है। वो जनरली जाता है, चेक करता है, चेकिंग करते करते अगर उसको कोई एरर मिल जाता है तो ठीक है, नहीं मिला तो ऑडिटर की जवाबदारी नहीं होती एरर नहीं मिला तो। ऑडिटर क्या करने गया है? नॉर्मल चेकिंग करने गया है। ठीक है, तो देखा जाता है कि ऑडिट करते करते एरर्स मिल जाते हैं, लेकिन फिर भी ऑडिटर की प्रिंसिपल ऑब्जेक्टिव नहीं होता है कि एरर को खोज के बताए। However, in the course of audit, some errors get detected and some errors may not get detected. Audit करते करते कुछ एरर मिल जाते हैं, कुछ एरर नहीं मिल पाते। This is an advantage derived from audit. ये ऑडिट से एक एडवांटेज मिलता है कि कुछ कुछ एरर्स मिल जाते हैं। For this purpose errors can be divided into two categories. अब हम अभी क्या पढ़ रहे हैं? एरर्स का डिटेक्शन। ठीक है, अब एरर्स को खोजना है, एरर्स को आपको खोजना है तो खोजने के लिए आपको दो चीजों को देखना पड़ेगा कि कुछ एरर ऐसे होते हैं जिसके कारण ट्रायल बैलेंस जो होता है ना, उसका डिसएग्रीमेंट होता है। और कुछ एरर ऐसे होते हैं जिसके कारण ट्रायल बैलेंस क्या होता है, डिसएग्री नहीं होता है। मेरा बोलने का मतलब, सबसे पहले है ना जर्नल एंट्री करी जाती है। सबसे पहले क्या करी जाती है, जर्नल एंट्री। जर्नल एंट्री के बाद क्या बनाई जाती है, लेजर अकाउंट। लेजर अकाउंट के बाद क्या बनाते हैं, ट्रायल बैलेंस। ट्रायल बैलेंस बनाने के बाद ही सब फाइनल अकाउंट्स वगैरह बनाए जाते हैं। ट्रायल बैलेंस बीच में बनाने का पर्पस ये है कि भाई ट्रायल बैलेंस बनाने से ना लेजर में और जर्नल में कोई गलतियाँ है ना वो पकड़ा जाती है, पता चल जाती है। तो ट्रायल बैलेंस जब बनाओगे ना तो ट्रायल बैलेंस का दोनों साइड का टोटल है ना बराबर आ जाता है। ट्रायल बैलेंस का दोनों साइड का टोटल क्या होता है, बराबर आ जाता है। तो बराबर आ जाता है मतलब ये जरूरी नहीं कि ट्रायल बैलेंस एकदम सही बना हुआ है, ठीक है, लेकिन नॉर्मली ये माना जाता है कि ट्रायल बैलेंस का जब दोनों साइड का टोटल बराबर आ रहा है ना, मतलब गलतियाँ होने का चांस कम है वहाँ पे। क्लियर है? तो देखो, तो यहाँ पर लिखा है those error which cause disagreement of trial balance. ऐसे कुछ एरर्स होते हैं जिसके कारण ट्रायल बैलेंस में क्या देखने को मिलेगा, डिसएग्रीमेंट। मतलब यहाँ पर एक लाख आ रहा है तो यहाँ पर कितना आ रहा है, अस्सी हजार। तो ट्रायल बैलेंस का दोनों साइड का टोटल जो है मैच नहीं हो रहा है, तो उसको हम क्या बोलेंगे, डिसएग्रीमेंट। और कुछ एरर ऐसे होते हैं जिसके कारण ट्रायल बैलेंस में डिसएग्रीमेंट देखने को नहीं मिलता है, मतलब एरर होने के बाद भी ट्रायल बैलेंस आपका दोनों साइड का क्या होगा, इक्वल हो जाएगा। आप लोग मेरे को बता सकते हो ऐसे कौन से एरर्स हैं जिसके कारण ट्रायल बैलेंस डिसएग्री होगा और जिसके कारण डिसएग्री नहीं होगा? अगर मैं बोलूँगा कॉम्पेंसेटिंग एरर है, कौन सा एरर है, कॉम्पेंसेटिंग एरर। कॉम्पेंसेटिंग एरर अगर है ना तो उसके कारण ट्रायल बैलेंस का कभी भी डिसएग्रीमेंट नहीं होगा, बराबर ही आएगा दोनों साइड्स। क्योंकि एक जगह 2000 डालना था एग्जांपल के हिसाब से 200 डाल दिए, एक जगह 200 डालना था गलती से कितना डाल दिए 2000, तो कॉम्पेंसेट कर देगा। ऐसा कौन सा एरर है जिसके कारण ट्रायल बैलेंस डिसएग्री होगा? एरर ऑफ पार्शियल ओमिशन बोल सकता हूँ मैं। एरर ऑफ पार्शियल ओमिशन में एक साइड एंट्री हो गई, एक साइड नहीं हुई है, तो ट्रायल बैलेंस डिसएग्री कर जाएगा। उसके बाद और कौन सी चीज है जिसके कारण ट्रायल बैलेंस डिसएग्री होगा? टोटल गलत लगना, बैलेंस गलत निकालना, है ना, लेजर अकाउंट के गलत साइड में पोस्ट हो जाना। मतलब ऐसा कोई एक एरर नहीं है जिसके कारण ट्रायल बैलेंस डिसएग्री होगा, बहुत सारे हो सकते हैं। तो मैंने कुछ कुछ एग्जांपल बता दिए। एरर ऑफ पार्शियल ओमिशन, दूसरा, दूसरा एरर ऑफ कमीशन में भी जो अलग अलग टाइप थे, कौन कौन सा था? एक तो टोटलिंग एरर हो गया, बैलेंसिंग एरर हो गया, posting wrong side in ledger हो गया, ये कुछ कुछ एरर्स है। एरर ऑफ प्रिंसिपल के कारण बताओ ट्रायल बैलेंस में गड़बड़ी आएगी क्या?
हेडिंग बस चेंज हो गई है, लेकिन एंट्री सही हुई है तो उससे गलत नहीं होगा। तो ये मैंने है ना कल की क्लास में डील कर चुका था, इसलिए मैं अब इसमें ज़्यादा जा नहीं रहा हूँ, ठीक है? बस इतना समझ लो कि जब ट्रायल बैलेंस में है ना, जब डिसएग्रीमेंट नहीं रहता है तो ऑडिटर ऑडिट करते समय मतलब चेकिंग करते समय बहुत सारी चीज़ों को ध्यान से देखेगा, समझेगा, सारे एंट्रीज को अपने वाउचर से मिलाएगा तो वाउचर से चेक करते करते कुछ इसको मिल सकता है। तो मिल जाएगा तो ठीक है, नहीं मिलेगा तो ठीक है। ठीक, दूसरा कुछ कुछ एरर ऐसे होते हैं जो डिसएग्रीमेंट कर जाते हैं ट्रायल बैलेंस में। तो ये तो दिख रहे हैं ना एरर है, तभी तो डिसएग्री हो रहा है। ये वाले एरर दिखते नहीं है भाई। तो इसको खोजना थोड़ा सा मुश्किल वाला काम है। तो इसके लिए पूरा थॉरो चेकिंग करनी पड़ती है। ठीक है? लेकिन अगर यहाँ की बात करूँ तो इसके लिए है ना, अगर आपको खोजना है कि गलती क्यों हो रही है तो गलती खोजने का ना कुछ कुछ टेक्निक दिया हुआ है। क्या टेक्निक दिया हुआ है सुनना। मान लो ट्रायल बैलेंस में एक साइड का टोटल आया है एक लाख और दूसरे साइड का टोटल आया कितना? अस्सी हज़ार। तो दोनों के बीच का डिफरेंस कितना है? बीस हज़ार का। तो आप गलती खोजना है ना तो एक काम करो, बीस हज़ार की आधी अमाउंट कितनी होती है? दस, और बीस हज़ार की डबल अमाउंट कितनी होती है? चालीस। ये तीनों अमाउंट को आप खोजो, कहीं पे कोई ऐसी अमाउंट तो नहीं है जो छूट जा रही है आपसे। या तो बीस हज़ार खुद, या बीस हज़ार का आधा, या बीस हज़ार का डबल। आप खोजो इसको, ऐसी कोई अमाउंट दिख रही तो चेक करो उसकी एंट्री हुई है कि नहीं। दूसरा ट्रायल बैलेंस में जो डिफरेंस आ रहा है, मान लो यहाँ पर आना था पांच पाँच हज़ार चार सौ आना था और यहाँ पर आ गया है चार हज़ार पाँच सौ। टोटल कितना आ रहा था? पाँच हज़ार चार सौ। और यहाँ पर कितना दिख रहा है? चार हज़ार पाँच सौ। तो दोनों का डिफरेंस कितना है? जो डिफरेंस आ रहा है ना, उसको नौ से डिवाइड करके देखो। किससे डिवाइड करके देखो? नौ से। और ये नौ से अगर एग्जैक्टली डिवाइड हो जाता है तो ये मान के चलो कि अमाउंट लिखने में आपसे गड़बड़ी हो गई है। क्या गड़बड़ी हो गई है? अमाउंट रिप्लेस हो गई है। आपने 5400 के बदले क्या लिख दिया है? 4500 लिख दिया है। ठीक है? तो ऐसे अमाउंट रिप्लेस जब हो जाता है ना, जैसे आप एक एग्जांपल लेता हूँ मैं 859 माइनस फाइव एटी नाइन करो। अगर आप गलती से 859 को 589 लिख दोगे, दोनों का डिफरेंस निकालो, कितना आ रहा है देखो। 200 270 को 9 से डिवाइड करो, कितना आएगा? 30। देखो एग्जैक्टली डिवाइड हो गया। मतलब ऐसा अगर कोई जो डिफरेंस 9 से एग्जैक्टली डिवाइड हो रहा है तो पूरा पूरा चांस होता है कि आपने कहीं अमाउंट लिखने में क्या कर दिया है, रिप्लेस कर दिया, मतलब एक को आगे पीछे करके लिख दिया है। ठीक है, तो कुछ कुछ ऐसे टेक्निक्स बताई गई है यहाँ पे कि आप ऐसे एरर को जब जब ट्रायल बैलेंस में कोई एरर जो है डिसएग्रीमेंट कर रहा है तो उसको कैसे खोजेंगे, और जो डिसएग्रीमेंट नहीं कर रहा है उसको कैसे खोजेंगे। आगे बात समझ में? अब एरर मिल गए, फ्रॉड मिल गए, अभी तो फ्रॉड की बात हुई नहीं है तो मैं सिर्फ एरर की बात कर रहा हूं। मान लो एरर्स मिल गए, तो एरर मिल गए तो अब ऑडिटर की ड्यूटी क्या है?
ये हम कल की यहाँ आके रुक गए थे, अब आज की क्लास बोल सकते हैं यहाँ से स्टार्ट हो रही है। एरर्स मिले तो अब ऑडिटर की ड्यूटी क्या है एरर्स के रिगार्डिंग, क्या करेगा ऑडिटर अगर उसको एरर्स मिल रहे हैं तो? हाँ, ऑडिटर करेक्ट नहीं करते। आप, आप, आप एग्जाम, एक मैं एक सिंपल सा लॉजिक दे रहा हूँ। जैसे आपका एग्जाम हुआ, आपका एग्जाम हुआ, ठीक है, आपके सर आपका पेपर चेक कर रहे हैं, फाइनल एग्जाम है, तो आपने जो लिखा है तो क्या सामने वाला सुधार देता है क्या? ऐसे में तो कोई बच्चा फेल नहीं होगा फिर। वो सुधारता नहीं है, जो आपने काम किया है ना, जो आपने काम किया है उसको चेक करेगा और उसके बेस पे अपनी रिपोर्ट देगा। हाँ, लेकिन यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पे कोई एग्जाम नहीं हो रहा है, तो यहाँ पे ऑडिटर जो है ना मैनेजमेंट को बोलेगा देखो भैया ये सब गड़बड़ियाँ मिली है, मेरे को अपना रिपोर्ट देना है, तो मेरे रिपोर्ट देने के पहले आप क्या कर लो, चीजों को सुधार लो, तो मैं क्लीन रिपोर्ट दूँगा, नहीं सुधारोगे तो मैं अपने रिपोर्ट में क्वालिफिकेशन डाल दूँगा। क्वालिफिकेशन मतलब मैं लिख दूँगा रिपोर्ट में कि ये गड़बड़ियाँ आपके बुक्स में थी, ठीक है, मतलब वो सब लिख के दे देगा। तो पहले ऑडिटर ऑप्शन दे देता है सामने वाले को कि भाई आप जो गड़बड़ियाँ मिल रही है आप उसको सुधार दो, नहीं मिल रही है तो नहीं करोगे तो मैं रिपोर्ट में अपने लिख दूँगा, ठीक है। ये एग्जाम में, ओरिजिनल एग्जाम में ऐसा नहीं होता है। सर का फोन आता है क्या? नहीं ना। चलो देखो, it is duties of auditor regarding errors. It is not the duty of auditor to make the trial balance agreed. Trial balance अगर दोनों साइड का टोटल बराबर नहीं आ रहा है ना, तो उसको एग्री कराने का ड्यूटी किसका नहीं है, ये बनाने का ड्यूटी किसका है? अकाउंटेंट का ड्यूटी है भाई, अकाउंटेंट का काम है बनाना, ऑडिटर का काम नहीं है बनाना, ठीक है। He is appointed to examine the books of account, he is to and not to prepare accounts. Auditor को क्यों अपॉइंट किया गया है? To appoint, he is appointed to examine the books of account, not to prepare account. Therefore, the main duties of an auditor regarding error are, are as follows. पहले क्या बोलता है, इस लाइन में क्या लिखा है कि ऑडिटर की ड्यूटी नहीं है कि ट्रायल बैलेंस का टोटल मैच नहीं हो रहा है तो वो खुद सुधारे, ऑडिटर चेक करने आया है, ठीक है। ऑडिटर को क्यों बुलाया गया, क्यों अपॉइंट किया गया है? ताकि वो बुक्स ऑफ अकाउंट को एग्जामिन कर सके, चेक कर सके, ना कि अकाउंट प्रिपेयर करने आया है वो। तो इसलिए इस रिगार्डिंग एरर्स के रिगार्डिंग ऑडिटर की ड्यूटी क्या है? ऑडिटर की ड्यूटी क्या है भाई? To detect error. Error को खोजना उसका काम है, एरर को सुधारना उसका काम नहीं है। He should work as a detector. He should work as a detector. It means that while performing his audit procedure, auditor should collect the audit evidence. Audit करते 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 ऑडिटर को क्या करना पड़ेगा नमिता? ऑडिट एविडेंस इकट्ठा करना पड़ेगा। मतलब, मतलब जो ऑडिटर ऑडिट कर रहा है ना, तो ऑडिट करते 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 उसको पूरे सबूत इकट्ठे करने पड़ेंगे, ठीक है। कल को उसको भी अपने आप को प्रूफ करना है कि मेरे कोई गलती मिली तो पूछेगा कहाँ गलती है दिखाओ, तो ऑडिटर को कुछ ना कुछ तो रखना पड़ेगा ना। तो ऑडिट प्रोसीजर परफॉर्म करते करते ऑडिटर को भी क्या करने पड़ेंगे, उसको ऑडिट के एविडेंस कलेक्ट करने पड़ेंगे। He should do his work honestly. Auditor को अपना वर्क क्या करना पड़ेगा, ऑनेस्टली करना पड़ेगा। He should put moral pressure on employees. Employee के ऊपर कैसा प्रेशर, मॉरल प्रेशर डालना पड़ेगा, बताना पड़ेगा मेंटली कि भाई ये है ना काम ऑडिटिंग का हो रहा है, तो आप लोग बिल्कुल सतर्क हो जाओ, गलतियाँ नहीं करनी है, मॉरल प्रेशर डालेगा। He should give suggestion to prevent errors. Auditor जो है वो मैनेजमेंट को सजेशंस देगा कि तुमको एरर हो रहे हैं तो क्यों नहीं हो, ठीक है, मतलब एरर को रोकने के वो कुछ कुछ सजेशंस देगा। He should not unnecessarily doubt on employees. Auditor का काम जबरदस्ती किसी के ऊपर डाउट करना नहीं है, ठीक है, मतलब वो नॉर्मल पहले कोर्स ऑडिट की लगाएगा, जब गड़बड़ियाँ मिलेगी तभी उसको सारी चीजें चेक करनी है, नहीं तो जब जब तक ऐसा कुछ गड़बड़ नहीं दिख रहा तब तक किसी के ऊपर उसको डाउट नहीं करना है। To detect error he should be based on routine checking. To detect error he should be based on routine checking, routine, routine checking मतलब रूटीन चेकिंग मतलब कंटिन्यूअस ऑडिटर को, आप लोगों को मालूम है बैंकों में कॉन्करेंट ऑडिट होते रहता है। कॉन्करेंट ऑडिट मतलब समझते हो, बैंक वाले लोग है ना सीए को अपॉइंट करते हैं और उसका है ना एक टर्म रहता है साल भर का, दो साल का, ऐसा करके। तो सीए लोग क्या करते हैं, हर हफ्ते में दो तीन दिन जाते हैं बैंक में, जो भी लेन देन हो रहे हैं ना उसको जाके रेगुलर रूटीन चेक कर करके आ जाते हैं कि गड़बड़ी वड़बड़ी तो नहीं हो रही है। कॉन्करेंट ऑडिट बोलते हैं उसको। उसके बाद आगे, he should not protect the interest, sorry उल्टा बोलते, he should protect the interest of the client by following rules and regulation of the act. Auditor audit कर रहा है किसी का, ऑडिट करते करते गड़बड़ियाँ मिल गई, तो गड़बड़ियाँ मिल गई तो क्या होगा, फेसबुक में पोस्ट करेगा, स्टेटस डालेगा, मैं ऑडिट कर रहा था यहाँ पे, मतलब जिसका वो ऑडिट कर रहा है उसका इंटरेस्ट को भी प्रोटेक्ट करके रखेगा, ठीक है। चलो तो यहाँ तक हो गई ऑडिट की जवाबदारी ऑडिटर की, कि एरर्स मिलते हैं तो उसकी ड्यूटीज क्या-क्या है। अब अपन बात करेंगे फ्रॉड की। फ्रॉड, फ्रॉड का मतलब क्या होता है? Fraud means an intentional act or false representation or false entry made in books of account to defraud somebody or to make undue advantage. मतलब फ्रॉड जो होता है ना, फ्रॉड एक है ना इंटेंशनल एक्ट होता है। क्या होता है? Intentional act.
of false representation. Intentional act मतलब जानबूझ करके किया गया, अपने आप को गलत रिप्रेजेंट करना, फॉल्स एंट्री करना बुक्स ऑफ अकाउंट में, ठीक है। क्यों, क्यों करता है आदमी? To defraud somebody. To defraud somebody मतलब सामने वाले से अनड्यू एडवांटेज लेना, सामने वाले को कुछ गलत बताना। In other words, fraud is an error which is committed wilfully और knowingly with a view to cheat others. Types of fraud are as follows. Fraud मतलब जानबूझ करके की गई गलती बोल सकते हैं। गलती से हो गई गलती मतलब एरर्स, और जानबूझ करके की गई गलती मतलब फ्रॉड। क्लियर है? जानबूझ करके की गई गलती मतलब फ्रॉड, और गलती से हो गई गलती मतलब errors. Types of fraud are as follows. और फ्रॉड के टाइप्स, वहाँ पे अपन क्या देखे थे? एरर्स के टाइप्स। अब यहाँ पर अपन क्या देख रहे हैं? फ्रॉड के टाइप। मिस एप्रोप्रिएशन और embezzlement of cash, misappropriation of goods, embezzlement और misappropriation of assets, embezzlement of labours, embezzlement of amenities, window dressing. ये आपको याद रहना चाहिए। छह पॉइंट। पहला होता है मिस एप्रोप्रिएशन और embezzlement of cash, misappropriation of goods, embezzlement और misappropriation of asset, embezzlement of labour, embezzlement of amenities और विंडो ड्रेसिंग। ये छह टाइप के क्या होते हैं? फ्रॉड होते हैं। तो पहला है मिस एप्रोप्रिएशन और एम्बेजलमेंट ऑफ कैश। एम्बेजलमेंट का हिंदी में मतलब क्या होता है?
चोरी।
घपला। चोरी मतलब थेफ्ट में आ जाएगा। एम्बेजलमेंट मतलब घपला, ठीक है। यहाँ पर घपला किसका हो रहा है? कैश का। यहाँ पर किसका घपला हो रहा है? मिस एप्रोप्रिएशन भी घपला ही एक वर्ड है, गुड्स का। यहाँ पर किसका हो रहा है? एसेट्स का। यहाँ पर किसका हो रहा है? लेबर्स का। और यहाँ पर किसका हो रहा है? सुविधाएँ, एम्यूनिटीज का। और यहाँ पर क्या हो रही? विंडो ड्रेसिंग। देखो मिस एप्रोप्रिएशन ऑफ, मिस एप्रोप्रिएशन और एम्बेजलमेंट ऑफ कैश, एक बार रीड करो क्या लिखा है और मेरे को समझाने की कोशिश करो, इससे क्या समझ रहे हो आप। इसमें से लास्ट वाला बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके ऊपर अलग से शॉर्ट नोट आ जाता है कभी-कभी, आगे पढ़ेंगे अपन। लास्ट वाला सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। क्या समझ में आया कृतिका?
क्या है समझ में? एम्बेजलमेंट ऑफ कैश में मिस अप्रोप्रिएशन और embezzlement of cash means wrongful conversion और fraudulent application of cash. Misappropriation और embezzlement of cash may be made in any one of the following manner. मतलब कैश का घपला हो रहा है, सीधी सी बात है, ठीक है। कैश का घपला हो रहा है, नॉन रिकॉर्डिंग और under recording of cash sales. जब बड़े-बड़े ऑर्गेनाइजेशन होते हैं जहां पे एम्प्लॉय के भरोसे काम चलता है, एम्प्लॉय ने कुछ सेल कर दिया, दस हजार का सेल किया, लिख दिया पांच हजार की सेल हुई, या फिर रिकॉर्ड ही नहीं किया है कि सेल हुई, और जो पैसा आया वो कहां चले गया, उसके जेब में। आ रही बात समझ? अगर सेल की एंट्री रिकॉर्ड कर देता तो हिसाब में दिखाना पड़ता दस हजार आया है करके। अब सेल की एंट्री नहीं रिकॉर्ड करेगा तो उसको दिखाना पड़ेगा क्या? नहीं। दूसरा, omitting to record cash received. मान लो किसी को उधारी दे के रखे हैं, तो उधारी दे के रखे तो बाद में सामने वाला पैसा वापस लाके आएगा, तो जब देगा पैसा लाके तो उसकी एंट्री ही रिकॉर्ड ना करो, तो एंट्री रिकॉर्ड नहीं करोगे तो पैसा कहां जाएगा, जिसको मिला वो अपनी जेब में रख लेगा। Recording less amount of cash than actually received, मिला ज्यादा पैसा लिखो कम, तो जो कम लिख दिए उतना पैसा अंदर। Recording fictitious payment of cash, आपने खर्चे किए नहीं, एम्प्लॉय को बोला गया कि भाई ये लो, अरे फिक्टिशियस पेमेंट मतलब होता है कि ऊपर से मान लो खर्चे करने के लिए पैसा दिया गया एम्प्लॉय को, एम्प्लॉय ने एक्चुअली खर्चे किए नहीं है और लिख दिए कि मेरा यहां यहां पे खर्चा हुआ है, लेकिन पैसा तो उसी के पास रखा है, अब पैसा उसी के पास रखा है, खर्चा दिखा दिया तो पैसा कहां चला गया, उसके जेब में। उसके बाद आता है teaming and lading, concealing credit instrument, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आगे मैं पढ़ाऊंगा। ये देखो पूरा इसके ऊपर एक शॉर्ट नोट है टीमिंग एंड लेडिंग के ऊपर। टीमिंग एंड लेडिंग का मतलब होता है इसकी टोपी उसके सर, सुने हो एक वर्ड, वही चीज है ये। जैसे किसी को उधारी दिए, सामने वाला पैसा लेके आया, उसको रिकॉर्ड मत करो, फिर आप दूसरे को उधारी दिए तो दूसरा वाला जब आया ना तो पहले वाले के उसमें एंट्री मार दो, फिर जब तीसरा वाला देगा पैसा तो दूसरे वाले में डालो, ये प्रोसेस चलते रहेगा चलते रहेगा, इसकी टोपी उसके सर, इसकी टोपी उसके सर, चलते रहेगा, तो सामने वाले को कभी पता ही नहीं चलेगा कि पैसा वहां से बीच से पार हो चुका है। अरे बात समझ, इसको बोलते हैं टीमिंग एंड लेडिंग, आगे पढ़ेंगे अपन। उसके बाद ये हो गया मिस अप्रोप्रिएशन या एम्बेजलमेंट ऑफ कैश। दूसरा होता है मिस अप्रोप्रिएशन ऑफ गुड्स।
ये ऐसा होता है, सब ऑर्गेनाइजेशन में करते हैं। और इन सबको रोकने के लिए जो मैनेजमेंट है वो क्या करता है, ऑडिटिंग करवाता है और साथ में एक सिस्टम लगाता है, उसको बोलते हैं इंटरनल कंट्रोल सिस्टम। ये पूरा इंटरनल कंट्रोल, कंट्रोल सिस्टम जो है ना, पूरी चेकिंग करता है कि कहीं पे कोई लूप होल तो नहीं है जहाँ से कोई चीज का गड़बड़ी हो सके। ठीक है। दूसरा है मिस अप्रोप्रिएशन ऑफ गुड्स, मतलब गुड्स का, माल का लफड़ा या घपला, misappropriation of goods. When the inventory is not maintained correctly in the business enterprise, the misappropriation of goods can be easily done. Costly and lighter goods can be easily misappropriated. Ordinarily, misappropriation of goods can take place in one or more of the following manner. Misappropriation of goods मतलब जिस बिजनेस में जहाँ पे इन्वेंट्री को प्रॉपरली मेंटेन नहीं किया जाता, इन्वेंट्री समझते हो ना, जिसका खरीदी बिक्री कर रहे प्रॉपर मेंटेन नहीं किया जाता है, वहाँ पे मिस अप्रोप्रिएशन ऑफ गुड्स होने का चांस बहुत ज्यादा होता है। मतलब गुड्स का घपला बोल सकते हैं। ठीक है। जो ऐसे कोई बिजनेस होते हैं जहाँ पे हल्की और महँगी क्या बोलते हैं इन्वेंट्री मेंटेन की जाती है, फॉर एग्जांपल ज्वेलरी शॉप बोल सकते हैं। ज्वेलरी शॉप में आपको देखना ज्यादा अंगूठी लेने गए, अंगूठी पार कर दिए, वो छोटी सी रहती कहाँ दिखेगी, हल्की और देवल देख रहे हैं ना एकदम, उन लोग का ज्वेलरी शॉप है, तो हल्की और महँगी चीजों वाली जो दुकान होती है वहाँ पे मिस अप्रोप्रिएशन ऑफ गुड्स का होने का खतरा ज्यादा होता है। ठीक है। अब आगे, stealing of goods from the godown and adjusting the record accordingly, ये एम्प्लॉय लोग ही कर सकते हैं ज्यादातर। गुड्स को गोडाउन से चुरा लिए और चुराने के बाद जो रिकॉर्ड्स में गुड्स की एंट्री ना उसको अकॉर्डिंगली चेंज भी कर दिए। Not recording the purchase of goods anywhere, goods खरीद के लेकर आए और परचेस रिकॉर्ड नहीं किए तो गुड्स फ्री हो गया, अब गुड्स को एम्प्लॉय मार दिया। Not recording sales return और recording sales with lesser amount, आपने सेल्स रिटर्न रिकॉर्ड नहीं किया, जैसे किसी को आपने कुछ भेजा, बेचा सॉरी, सामने वाला गुड्स क्या कर दिया, वापस ला के दिया, और वापस ला के दिया, आपने सेल रिटर्न की एंट्री नहीं मारे, या फिर सेल को आप कम से कम अमाउंट से रिकॉर्ड किए, तो इस तरीके से गुड्स का घपला किया जाता है। मतलब वो जो गुड्स कंट्रोल किसकी आ गई है उसके ऊपर एम्प्लॉय की, जो ये सब देख रहे हैं वो, वो कुछ भी कर सकता है उसके साथ। Use of stationery in domestic use purchase for the organisation, मतलब ऐसी स्टेशनरी जो ऑर्गेनाइजेशन के लिए खरीदी गई है लेकिन उसका यूज कहाँ पर हो रहा है, डोमेस्टिक यूज में हो रहा है, तो इसको भी अपन क्या बोलेंगे, मिस अप्रोप्रिएशन ऑफ गुड्स। उसके बाद अगला क्या है, एम्बेजलमेंट और मिस अप्रोप्रिएशन ऑफ एसेट्स। मतलब बिजनेस में यूज होने वाली कार को एम्प्लॉय अपने घर में यूज कर रहा है, अपने पत्नी बच्चों को घुमा रहा है। मतलब उसको ऑर्गेनाइजेशन किस लिए दी है? घर से ऑफिस, ऑफिस से घर और ऑफिस के काम से इधर उधर जाने के लिए। अब उस कार का यूज कहाँ हो रहा है? वो कार जाती है उसके बच्चे को स्कूल छोड़ने, उसकी पत्नी जाती है सब्जी लेने, हर संडे को घूमने जाते पिकनिक। तो क्या हो रहा है ये, क्या हो रहा है ये? हाँ कृष्णा, तो मिस अप्रोप्रिएशन ऑफ क्या हो रहा है? एसेट्स। बंगला मिला हुआ है किसी को, सरकारी क्वार्टर किराए में दे दिया है उसको सामने वाला, और किराया कमा रहा है वहां से, तो कुछ भी हो सकता है। इसको बोलेंगे misappropriation of assets. Embezzlement of labours. Embezzlement of labours मतलब nowadays this type of embezzlement has also become more popular. Some important example of this category of embezzlement are engagement of official peon for domestic use. Embezzlement of labor मतलब आपको कोई, आप कोई अधिकारी हो, बड़े पोस्ट में काम कर रहे हो, ठीक है, आपको ऑफिस में एक काम करने के लिए आपके हाथ के नीचे एक आदमी दिया गया है, इनकम टैक्स सैलरी में पड़े थे वर्कर फैसिलिटी के नाम से, ऑफिस में काम करने के लिए आपको भेजा गया उस आदमी को, आप उसको बोल रहे हो जा घर जा खाना बना मेरा, घर पे यूज करवा रहे हो उसका। अरे बस है, तो इस, इस हिसाब से आपका एम्बेजलमेंट क्या हो रहा है लेबर्स का, ये सब क्या है? फ्रॉड है, फ्रॉड। उसके बाद एम्बेजलमेंट ऑफ एम्यूनिटीज। एम्यूनिटीज मतलब जो फैसिलिटीज दी गई है आपको, उन फैसिलिटीज का मिसयूज करना, उन फैसिलिटीज का क्या करना, मिसयूज करना। तो एम्बेजलमेंट ऑफ एसेट्स लिखा है ना ये वाला, और एम्बेजलमेंट ऑफ एम्यूनिटीज ये थोड़ा मिलता जुलता पॉइंट है। उसके बाद है विंडो ड्रेसिंग। विंडो ड्रेसिंग मतलब खिड़की को सजाना। विंडो ड्रेसिंग एक प्रोसेस होती है अकाउंट्स में कि जैसे मान लो मैं अपना प्रॉफिट और लॉस अकाउंट बनाया, मैं जानता हूं बैंक वाला मेरे प्रॉफिट लॉस अकाउंट को देखेगा ना तो ज्यादा ज्यादा प्रॉफिट दिखेगा ना तो मेरे को लोन दे देगा। तो मैं अपने बुक्स ऑफ अकाउंट को क्या करूंगा, उसके अकॉर्डिंग बना के लेके जाऊंगा बैंक में दिखाने के लिए कि ये देखो मेरा बुक्स ऑफ अकाउंट ऐसा है ताकि मेरे को ज्यादा लोन मिल सके। तो मैं अपने आप को अमीर अमीर दिखाऊंगा, किसको, बैंक वाले को। अब जब टैक्स देने की बारी आएगी तो मैं अपने आप को क्या दिखाऊंगा, गरीब दिखाऊंगा। क्यों, मेरे को टैक्स कम देना पड़े। तो इस, इस टाइप का मैनिपुलेशन जो होता है ना बुक्स ऑफ अकाउंट के साथ, उसको अपन क्या बोलते हैं, विंडो ड्रेसिंग बोलते हैं। अब ये तो हो गए फ्रॉड के टाइप्स। कितने टाइप्स हमने देखे फ्रॉड के? छह। एक होता है मिस अप्रोप्रिएशन और embezzlement of cash, misappropriation of goods, embezzlement और misappropriation of assets, embezzlement of labour, embezzlement of amenities और विंडो ड्रेसिंग। अब ध्यान से सुनना, अगर कोई ऑडिटर को पकड़ में फ्रॉड आ जाता है तो ऑडिटर की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है, क्या जवाबदारी है? क्यों? ठीक, हाँ, ऑडिटर की क्या जवाबदारी है बोलो।
ऑडिटर की क्या जवाबदारी है, पढ़ते हैं। The detection of error and fraud is not the primary object of an audit और the primary duty of the auditor. If an auditor work to detect fraud as per the instruction from the client, he work as an investigator, not as an auditor. अगर ऑडिटर जो है उसको इस काम से बुलाया जाए कि भाई तू आ और मेरे यहाँ पे क्या गड़बड़ी है, क्या फ्रॉड हो रही है, क्या एरर हो रही है, उसको पकड़ के बता, तो उस समय उसको ऑडिटर नहीं बोलेंगे, उसको इन्वेस्टिगेटर बोलेंगे। मतलब ऑडिटर और इन्वेस्टिगेटर में फर्क होता है। ऑडिटर जो होता है बुक्स ऑफ अकाउंट की एक्यूरेसी चेक करने के लिए आता है, एरर और फ्रॉड पकड़ने के लिए नहीं बुलाया जाता। अगर किसी को एरर और फ्रॉड पकड़ने के लिए बुलाया गया तो उस आदमी को हम क्या बोलेंगे? इन्वेस्टिगेटर बोलेंगे, ऑडिटर नहीं बोलेंगे। But during the course of audit he generally comes across certain error and fraud. It is the duty to get error rectified and undertake investigation of fraud and report to the client. मतलब ऑडिट, ऑडिटर को गड़बड़ियाँ और एरर पकड़ने के लिए बुलाया नहीं गया है, लेकिन ऑडिट करते करते कुछ गड़बड़ियाँ और कुछ एरर्स और कुछ फ्रॉड पकड़ में आ जाते हैं। तब ऑडिटर को पकड़ में आ जाते हैं तो ऑडिटर की क्या जवाबदारी है कि उसको करेक्ट करवाए, करे नहीं करवाए, ठीक है। और उससे रिलेटेड जो भी इन्वेस्टिगेशन है बोले भाई सामने इससे रिलेटेड जो भी इन्वेस्टिगेशन है वो करवाओ और अपने क्लाइंट को उससे रिलेटेड इंफॉर्मेशन दो, रिपोर्ट करो उसको कि ये दिक्कत आ रही है। Detection and prevention of error and fraud are primary responsibility of the management. ये डिटेक्शन और प्रिवेंशन वाले एरर और फ्रॉड की प्राइमरी रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी है? मैनेजमेंट की है। By establishing adequate internal control. मतलब बोल रहा है कि फ्रॉड और एरर को पकड़ना और प्रिवेंट करने की मेन रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी है? मैनेजमेंट की। और मैनेजमेंट इसको कैसे प्रिवेंट और वो डिटेक्ट करेगा? By establishing adequate internal control. Proper internal control लगाएगा तो ही मैनेजमेंट ये काम कर सकता है। इंटरनल कंट्रोल, जैसे आप कोई, आप स्कूल में पढ़ते थे या कॉलेज में पढ़ते हो, ठीक है, कॉलेज में पढ़ते हो या स्कूल में, स्कूल की बात करते हैं तो स्कूल में जब आप फीस का पेमेंट करने जाते थे तो आपको स्कूल का जो प्रिंसिपल है वो रसीद काट के देता था क्या? स्कूल का मैनेजमेंट कोई और है, स्कूल किसी और की, उसके नीचे काम करने वाले लोग इतने सारे। तो अब आप जैसे फीस पे करने गए वहाँ पे स्कूल की, तो सामने वाला क्या किया, रिसिप्ट काट के दिया। रिसिप्ट काट के दिया तो एक पन्ना अपने पास रखा, एक पन्ना किसको दिया, अपने पास रखा, ठीक है। अब वो रिसिप्ट को काट के फिर आप किसके पास गए, मान लो आपका रिजल्ट आने वाला है, ठीक है, कभी-कभी होता है ना स्कूल वाले रिजल्ट रोक देते हैं, तो जैसे मान लो किसी बच्चे ने स्कूल की फीस पे नहीं करी, ठीक है, अब स्कूल की फीस नहीं पे करी है तो सामने वाला जब स्कूल की फीस पे नहीं किया तो रिजल्ट लेने जाएगा, बोलेगा नहीं पहले जाओ आप क्या करा क्या आओ, फीस पे करो तब आपको रिजल्ट देंगे। ऐसा किसी ने सोच देखा होगा होते हुए।
या तो
एग्जाम ही रोक, जो भी रहा होगा वो सब इंटरनल कंट्रोल का पार्ट है, ठीक है। तो अब, अब जैसे ही क्या हुआ, सामने वाला स्कूल की फीस पे कर दिया, लेकिन फिर भी टीचर उसको बैठने नहीं देगा, बोलेगा मेरे को कैसे पता चला कि तुम फीस पे कर दिए हो। तो टीचर बोलेगा मेरे को एक रसीद दिखाओ, जो आप नो ड्यूज लेकर आओ। क्या बोलेगा वो, नो ड्यूज लेकर आओ, तब मैं आपको देखो, देखूँगा कि आपने फीस पे किया है कि नहीं। वो देखने के बाद ही टीचर को बोला गया है ना कि भाई जब तक कोई बच्चा नो ड्यूज नहीं दिखाएगा तब तक आप बैठने नहीं देना उसको। तो ये सब क्या जो एक स्टेप बाय स्टेप सबको काम दिया गया ना, तो क्या है सब इंटरनल कंट्रोल का पार्ट, सब क्या इंटरनल कंट्रोल का पार्ट है। ये काम होने से है ना एरर्स और फ्रॉड को रोका जाता है। आ रही बात समझ में? नहीं तो टीचर बोलेगा ला मेरे पाँच सौ दे, तेरे को बैठने देता हूँ। <laughs> तो, तो वही घपला हो गया ना भाई, वो लूप होल है। तो इंटरनल कंट्रोल इसीलिए सेट किया जाता है ताकि किसी भी प्रकार का एरर और फ्रॉड ना हो सके। तो ऑडिटर की जवाबदारी क्या है, सुनो, ऑडिटर की जवाबदारी क्या है। ऑडिटर जब ऑडिटर ऑडिट करेगा तो रीजनेबल स्किल लगाएगा, अपनी स्किल और केयर करेगा सारी चीजों का। And auditor must work honestly, वही लगभग जो एरर्स में था ना वही सब यहाँ पर भी देखने को मिलेगा। Auditor duty is not to be suspicious, auditor जो काम कर रहे हैं ना वो डाउटफुल नहीं होना चाहिए, ऑडिटर के ऊपर विश्वास करना चाहिए लोगों को। Auditor is not liable for the fraud, अब फ्रॉड हो रहा है ना ऑर्गेनाइजेशन में, उसके लिए ऑडिटर कोई जवाबदारी नहीं है ऑडिटर की। Auditor is not oblige to guarantee correctness, auditor जब ऑडिट कर देता है किसी बुक ऑफ अकाउंट का तो वो गारंटी नहीं देता है कि ऑडिट होने के बाद भी वो करेक्ट दिखे। आ रही बात समझ में? Conclusion, it may therefore be concluded that the auditor is expected to act with reasonable care and skill, but if any matter related to error or fraud remain undetected after performing the proper audit, proper audit procedure, he cannot held liable. एक क्वेश्चन आएगा, एक क्वेश्चन क्या आएगा मालूम है? ये लाइन लिखी रहेगी, ये जो मैंने इन्वर्टेड कॉमा डाला है ना, ये लाइन लिखी मिलेगी। क्या लिख, the auditor is expected to act with reasonable care and skill, but if any matter related to error और fraud remain undetected after performing proper audit, should the auditor, should the auditor be held liable? क्या ऑडिटर को लाइबल ठहराया जा सकता है? ये लाइन में ये लिखा है कि ऑडिटर जब किसी बुक्स ऑफ अकाउंट को ऑडिट करेगा, पूरा प्रॉपर अपना सब ध्यान रख के, स्किल केयर सब लगा के, फिर भी, फिर भी जब उसके बाद भी ऑडिटर जो है उसको एरर और फ्रॉड मिलते हैं बुक्स ऑफ अकाउंट में, ये सब करने के बाद भी रह जाते हैं उसमें, तो क्या ऑडिटर को लाइबल ठहराया जा सकता है? तो इसका आंसर आएगा नो। नो लिखने के लिए आपको इतना बड़ा आंसर लिखना पड़ेगा। कहां से लेकर मालूम है?
एरर से लेकर फ्रॉड तक, ये पूरा अपना उस कंक्लूजन में आने के लिए। क्वेश्चन रहेगा दो लाइन का, आपको बताना पड़ेगा कि ऑब्जेक्टिव क्या होती है ऑडिट की, एरर्स क्या होते हैं, फ्रॉड क्या होते हैं, एरर से रिलेटेड ऑडिटर की ड्यूटी क्या होती है, फ्रॉड से रिलेटेड ऑडिटर की ड्यूटी क्या होती है। उसके बाद फिर ठीक है, कुछ एरर ऐसे होते हैं उसको ऑडिटर कैसे डिटेक्ट करता है, ये सब बताने के बाद आखिरी में उसको ये वाला कंक्लूजन देना है अपना कि नहीं ऑडिटर को लाइबल ठहराया नहीं जा सकता है। ये क्वेश्चन एक तैयार हो गया आपका, ठीक है। अब एक शॉर्ट नोट है टीमिंग एंड लेडिंग के नाम से, ये मेरे को करवाना है, तो आप लोग अलाउ करोगे तो अभी करा देता हूं, नहीं तो नेक्स्ट क्लास में कल करवा दूंगा, ठीक है। ये चैप्टर जो है एक क्लास का और बचा, ये चैप्टर खत्म हो जाएगा नेक्स्ट क्लास में, ठीक। तो एक काम कर दो, टीमिंग लेडिंग कल ही करवाऊंगा, मतलब नेक्स्ट क्लास में।